सुप्रभाद मैं शिप्रा सिंग आप सभी का स्वागत करती हूँ आएमटी मीडिया के खास कारिक्रम हिस्ट्री ओफ दर डे में आज के दिन 1727 में महाराजा जै सिंग दुतिया ने जैपू शहर की स्थापना की जैपू शहर के वास्तुकार बंगाल के विद्याधर चुकरती थे जैपूर को आधनिक शहरी योजनाकारो द्वारा सबसे नियोजित और विवस्तिस शहरों में गिना जाता है इस शहर के वास्तु के बारे में कहा जाता है कि शहर को सूच से नाप लीजिए नाप जोक में एक बाल के बराबर भी फर्क नहीं मिलेगा जैपूर को भारत का पैरिस भी कहा जाता है जैपूर गुलावी नगर के नाम से भी मशहूर है जैपूर राजिस्थान राज्ये की राजधानी है आज के दिन 1972 में शेरके सतान पर भाग को भारत की राष्टे पशु के रूप में अपनाई गया 2010 में रूस के सेंट पीट्सबर्ग में हुए बाग समेलन में 29 जुलाई को अंतर रास्ट्रे बाग दिवश मनाने का निर्ने लिया गया इस समेलन में 2022 तक बागो की संक्या में दोकुनी बडोतरी को लक्षे रखा गया बागो के संरक्षन के बारे में जागरुकता फहलाने के लिए इस दिवस को मनाया जाता है भारत में बागो की रक्षा के लिए 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर भी शुरू किया गया आज के दिन 28 में पहली बार मिंकी माॉस अपने फिल्म स्टीम बोट विली के साथ बड़े परदे पर दिखा स्टीम बोट विली दुनिया की पहली काटून फिल्म थी जिसमें तस्वीरों के साथ आवाज भी थी इसके बाद मिक्की 130 से ज़्यादा फिल्मों में दिखा 1942 में लैंड एपा नाम की उसके फिल्म को बहतरीन काटून फिल्म के लिए आसकर भी मिला आज के दिन 1963 में अमेरिका टेलिफोन कमपनी बेल सिस्टम दुनिया के सामने पहला ऐसा फोन लाई जिसमें बटन वाला डायलिंग पैट था पुश बटन फोन से रोयटरी डायल फोन को बदल दिया जो दशकों से उप्योग में था बटन वाला पहला कमर्शियल फोन पैंसिल्वेनिया में लगाया गया शुरुवाती समय में बटन वाले फोन में दस बटन हुआ करते थे हर संख्या के लिए एक बटन लेकिन पांस साल बाद 1968 में एस्ट्रिक और हैश के बटन जोड़े गए आज के दिन 1962 में परमवेचक विजेता मेजर शैतान सिंग सहीद हुए थे इसी दिन 1893 में प्रसिद पुरादा त्विद अलेक्जेंडर कनिंगम और 1835 में कर्णल तोड का निधन हुआ मेजर शैतान सिंग ने 1962 के भारत चीन युद में वीर्टा का परिचे देते वे भारत माता पर अपने प्राण ने उचावर कर दिये शैतान सिंग को मन्नो प्रांथ 1963 में परमवेचक से सम्मानित किया गया ब्रीटिस पुरातत शास्री कनिंगम को भारत के पुरातत अन्वेचन का पिता भी कहा जाता है वे भारतिय पुराता त्विक्स अन्वेचन के प्रथम डारेक्टर जनरल थे चबकि अंग्रेज अदकारी एमाम इत्यास कारी कर्णल जेम्स चोट को राजिस्तान के इत्यास लेखन का पितामा माना जाता है उनके द्वारा रजित पुस्तक में पहली बार राजिस्तान शब्द का प्रियोग किया गया था आज के लिए बस इतना ही कल फिर हाजर होंगे इत्यास में दर्ज कुछ और महत्पून गटनाओ के साथ देखते रहिए और सब्सक्राइब कीजिए आइमटी मीडिया